Hello everyone, welcome to Vidya Shri Academy. आज हम पढ़ने वाले हैं भारत की प्रमुक योजनाएं. ये योजनाएं current based हैं, तो ये prelims as well as mains के लिए बहुत मात्यपूर्ण हैं. क्योंकि mains में अक्सर जब आप answer writing करते हैं, तो आप summary के रूप में या किसी भी answer को आप लेख रहे हैं. जैसे कि, for example, अगर पूचा गया कि मद्य प्रदेश में खाद्यान की स्थिती क्या है, तो अगर उसमें खाद्यान से related कुछ scheme अगर आप अपने answer में put करते हैं, तो आपका impression बहुत अच्छा पढ़ता है. तो कुछ प्रमुक योजना हैं हम आज पढ़ते हैं और उनको याद करते हैं. चलिए, सबसे पहले जो योजना है, उसका नाम है डेरी सहकार scheme. अब डेरी है, तो नाम से समझ में आ रहा है कि ये दूद की उतपादन की बड़ोत्तरी के लिए होगे. तो डेरी छेत्रों को म मंत्री अमित शाह जी. ये याद रखना है आपको क्योंकि सहकारिता मंत्रालय जो है, ये पहली बार बना है. इसके पहले सहकारिता मंत्रालय नाम का कोई मंत्रालय नहीं होता था. तो इसको याद रखना है. कौन है? तो अमित शाह जी इसके अध्यक्ष है. इसके प्रमुक प्रधान्मंत्री आत्म निर्भर स्वास्थी युजना के सबी राजयों में लगभग 11न 24 सहरी स्वास्थ कल्यान केंदर खोले जाएंगे बस ये याद रखेगे सहरी स्वास के इंदर खोले जाएंगे संख्या याद ना हो तो भी चलेगा फिर most important लगा लेजिए PM गती शक्ती योजना आजादी के 75 वे स्वतेंतरता दिवस के अउसर पर 100 लाख करोड ये amount याद रखना है 100 लाख करोड की गती शक्ती योजना की शुरुवात की जाएगी इसका उद्देश क्या है औद्यों के उत्पादन को बढ़ावा देना बुन्यादी धाचे का विकास करना और योबाओं के लिए रोजगार के अउसर पैदा करना तो प्रदान मंत्री जी के नाम पर ही बहुत सारी योजना इसे लाई जाती है तो इसका नाम क्या है प्रदान मंत्री जी ने मिड़े मील को पांच साल की अवदी के लिए क्या किया गया है बढ़ाया गया है और इसका नाम दिया गया है पीएम पोशन योजना इस योजना के तहट जो लोकल लेबल है स्थारी स्थार है वहाँ स्कूलों में बच्चों को स्वादिस्ट और पोस्टिक मद्यान भोजन अपलब्द कराया जाएगा ओके तो पीएम पोशन योजना मिड़े मील से रिलेटेड है फिर ये ये भी काफी मात्यपूर इसकी में इसको भी आप IMP लगा सकते हैं उज्जुला 2.0 इसके पहले उज्जुला योजना थी जिसकी शुरुवात कहां से हुई थी एक मैई 2016 को हुई थी और 10 अगस्त को प्रधार्वंत्री मोदी जी ने UP के महोबा से आपको प्रिलिम्स में ऐसा भी पूछ सकते हैं कि उज्जुला 2.0 स्कीम कहां से लौच हुई तो UP के महोबा से हुई कब हुई तो 10 अगस्त को हुई इसके तहट 2.0 वर्जन शुरू किया गया है इसके तहट क्या होगा कि जो लाभारती है उनको सिलेंडर के साथ चूला भी फ्री मिलेगा तो यह आप याद रखिएगा PM Care for Children योजना PM Care for Children स्कीम क्या है इसके तहट COVID-19 के दौर में COVID-19 के कारण जिन पच्चों ने अपने पेरेंट्स को खो दिया है अपने माता पिता को खो दिया है उनको PM Care के तहट 10 लाग रुपे दिया जाएगा 10 लाग का उनका कोश तयार किया जाएगा फिर नेक्स न्यूज है E100 तो ये प्रधानमंत्री मोदी जी ने परियावन सुरक्षन के लिए इसमें क्या है E100 परियोजना के तहट एथेनल उतपादन के वितरन को नैटवर्क स्थापित किया जाएगा एथेनल उतपादन नथा उसके वितरन का नेटवर्क बनाने के लिए E100 स्कीम लाग हुई है फिर ग्राम उजाला के इंतरकत इसमें क्या होगा सस्ते LED वल्व प्रोवाइट किये जाएंगे वाट इस फुल फॉर्म ऑफ LED ये आप बताएंगे क्या कि मैं ही बता दूँ चलिए मैं ही बता देती हूँ लाइट इमेडिंग डायोड LED का फॉल फॉर्म क्या होता है लाइट इमेडिंग डायोड फिर इसकीम है मित्रा स्कीम मित्रा एम आई टी आरे इसका जो संबन्द है वो कपड़ा उद्द्योग में निवेश को आकाश्रित करने के लिए और ग्लोबली हम कॉम्पीट कर सके इसलिए मित्रा स्कीम लाँच की गई है इसका संबन्द किस से है तो कपड़ा उद्द्योग से है फिर रास्टी हाइड्रोजन मिशन इसका उद्दिश क्या है हरत हाइड्रोजन को बढ़ावा देना है और इसके उत्पादन और निर्यात का वैश्विक केंद्र बनाना जो इंडिया है उसको ग्रीन हाइड्रोजन का हमें प्रोड्यूसर भी बनाना है और एक्सपोर्टर भी बनाना है फिर अमरुत 2.0 ये क्या है इसके तहर्ट 2.68 करोड नल कनेक्शन प्रदान करने के लिए तो इसके तहर्ट क्या करना है कि इतने सारे हमको लगबग 2.68 करोड नल कनेक्शन प्रवाइड कराने है ताकि 100% पानी की अपूर्ती हो सके फिर मैंने आपको Current Affairs की क्लास पर पढ़ाया था कि हर घर नल से जल हर घर नल से जल प्रवाइड कराने वाला मद्य प्रदेश में कौन सा जला है और भारत में कौन सा राजज है ये आपको कमेंट पॉक्स में लगकर बताना है आपने एधी current affair की classes देखी हैं तो आप definitely इसका answer दे पाएंगे फिर स्वक्ष भारत mission 2.0 स्वक्ष भारत mission 2.0 में क्या है इठोस कचड़ा प्रबंदन खुले में सौच मुक्त शहर पर ध्यान देना है तो नाम से समझ में आ गया होगा आपको फिर power thorn ये इतना important नहीं है तो आपने इसमें याद रखिए कि आपको कौन-कौन सी scheme बहुत अच्छे से पढ़ना है वैसे तो सभी पढ़ना है लेकिन जो PM गती शक्ती योजना है इसको specially याद रखिए अप उज्जुला 2.0 है इसको भी अच्छे से याद रखिए और यहाँ पर कौन सी scheme बहुत मत्यपूर है अमरुत मिशन और आश्टी हाइडरोजन मिशन इनको भी याद रखना है फिर आजाईए ये मत्यप्रदेश की अभी पढ़ेंगे scheme फिर यहाँ पर कौन-कौन सी मंत्रालाई ने कौन-कौन सी scheme दिखा ली है ये बताये गया है तो नागरिक उड्डियन मंत्रालाई नागरिक उड्डियन मंत्रालाई की scheme है क्रसी उडान 2.0 इसका संबंध जो है कि जो नौर्थीस्ट वाले राज्जे है उनमें किसानों को क्रशी उत्पादों की परिवहन को सहायता देनी है तो क्या है कि बांकी राज्यों में तो फिकास फिर भी हो रहा है लेकिन जो नौर्थीस्ट है वो डेवलप्मेंट से काफी पीछे हैं तो उनको हमें मुख्य दहरा में लाना है तो वहाँ पर क्या है वहाँ पर बहुत सारी पहाडिया है तो पहाडी चित्रों में जो किसान है उनको क्रशी उत्पादों की जो आवागमन होता है जो परिवहन होता है ट्रांस्पोटेशन होता है उसमें काफी दिक्कत होती है तो उनकी कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ये क्रशी उडान 2.0 इसकी लाँच की गई है फिर महिला इवं बाल विकास मंत्राले ने वन स्टॉप सेंटर लाँच किया है जिसमें किसी भी प्रकार की हिंसा से पीड़त महिलाओं की सहायता करना इसका उद्देश है अगर किसी भी हिंसा की किसी भी प्रकार के वाइलेंस की महिलाएं शिकार होती है तो उनके लिए सहायता उपलब्द कराएगा वन स्टॉप सेंटर फिर महिला एवं बाल विकास मंत्राले की दूसरी योजना है इस्त्री मनुरक्ष परियोजना जो घरेलू हिंसा का सामना कर रही महिला है वो mentally उनकी जो mental health है उसको stable करने का काम करती है तो इसका नाम ही है इस्त्री मनुरक्ष योजना फिर प्रत्वी एवं विज्ञान मंत्रा इसके तहर deep ocean mission नाम से समझ में आ रहा है deep means गहरा ocean means समुद्र जो सागिरी संसादन है जो ocean में जो resources है उनका क्या करना सता तुपी होगे तो गहरे समुद्र का पता लगाना क्योंकि जो minerals है जो gases है वो समुद्र के अंदर है तो हमें उनका sustainable तरीके से use करती हुए उनकी बारे म हमें पता लगाने का काम deep ocean mission के तहट करेंगे फिर important है ये project bold आपको 3 marker में भी पूछा आ सकता है अक्सर ऐसा लगेगा नाम सुनके कि ये कोई शशक्ती करण से related होगा बट ऐसा नहीं है खादी और ग्रामुद्योग आयोग है और जो आदिवासी है जो tribe से उनकी आय को आने के लिए ये शुरू किया गया है और इसका समंध किस्से है तो bamboo production से इसका समंध है यहां पर bold का full form है bamboo ये full form याद करने की जरूरत नहीं है आपको बस आप ये रखिए कि किसानों की आय को दुगना करेगा और आदिवासी चित्रों में मास की पादक्ता को बढ़ाना इ रिंड प्रदान करने के लिए दी गई है कुमहारों को जो लोग पिशड़े हुए है उनके लिए ये युजना शुरू की गई है फिर श्रम और रूजगार मंत्रा ले की युजना है डिजी सक्षम तो ये श्रम और रूजगार मंत्रा ले ने Microsoft के साथ डिजटल कोंशल का लॉंज किया है जिसका नाम क्या है डिजी सक्षम फिर आरोगी 2.0 आरोगी धारा 2.0 तो हमने पी एम हमने क्या पड़ा था जो आयुश्मान भारती योजना है तो इसी का नाम है जन आरोगी योजना इसको इसकी पहुँच को बढ़ाने के लिए अभी जो स्वास्त मंत्री है हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर है भारत के वर्तमान में उनका नाम है मनसुक मंडाबिया तो हेल्थ अगर आप हेल्दी है तो आपका मन सुखी रहेगा तो मनसुक मंडाबिया ने 18 अगस्त को क्या किया है अरोगी धारा 2.0 को लॉंच किया है फिर स्वस्तिवम परिवार कल्या मंतराले की एक और स्कीम है यह स्कीम में में पहले भी पूछी जा चुकी है कि मिशन अंदर्धनुष क्या है या आपको बच्चों से सम्मंदर टीका करण से सम्मंदर क्वेशिन आता है तो आप वहां पे मिशन इंदर्धनुष लिख सकते हैं तो मिशन इंदर्धनुष 3.0 इसके पहले mission इंद्रदनुस 1 और 2 launch हो चुका है तो बच्चे गर्वधारी महिलाओं के टीका करण के लिए vaccination coverage को पूर करने के लिए ये scheme लाई गई है इसके तहित जैसे इंद्रदनुस होता है इंद्रदनुस में कितने 7 रंग होते हैं तो वैसे ही इसमें पहले 7 तीके include किये गए उसके बाद 9 तीके और उसके बाद 13 तीके include किये गए जिसके तहट BCG और भी जो DBT और भी जो तीके लगते हैं उन सब को include किया गया है फिर ग्रामीड विकास की बात करते हैं ग्रामीड विकास मंत्राले ने gender संबाद कारी करम शुरू किया है gender संबाद मतलब equality के लिए कारी किया जा रहा है महिलाओं के शर्शक्ति करेंड के लिए फिर सार्था क्योजना ये अत्यंत महत्यपूर्ण है चुकि सिक्षा नीती बहुत ही महत्यपूर्ण है और नई सिक्षा नीती आई है उसके तहर तो सिक्षा का आयाम कुछ माइनों में change हो जाएगा और जो हमारी आशा है कि positive ही हो तो अभी तो लागू नहीं हुई है लेकिन कुछ वर्शों में लागू हो जाएगी इसकी उपर में एक अलग से lecture बना दूँगी तो सार्थक योजना का समन्द किस्से है कि जो नई सिक्षा नीती है 2020 की उसको आसानी से लागू करने के लिए सार्थक पहल लागू की गई है आप मुझे comment box में लिखकर बताईए कि जो नई सिक्षा नीती है उसको किस व्यक्ती की अध्यक्षता में बनाया गया है फिर सिक्षा मंत्रा ने एक योजना शुरू की है योवा पी-म योजना यहाँ पर योवा का भी full form है आपने देखा होगा कि current में जो government है उसको abbreviation बहुत पसंद है हर चीज का आपको full form मिल जाएगा तो आपको याद रखना है क्योंकि यह पूछे भी जाते हैं योवा यंग, अपकमिंग, एंड वर्सेटाइल ओथर्स तो यह नाम से समझ में आ रहा है तो सिक्षा मंत्रा लाने की है तो लेखक और भारतियों को लेखकों को सलाह देने के लिए तता भारतियों लेखन पटल को व्यक्त करने के लिए कि अगर किसी के अंदर लेखर शमताथ अच्छी है तो उसको एक प्लेटफर्म प्रोवाइट कराया जाए फिर ये चुकि हम मध्यप्रदेश में रह रहे हैं मध्यप्रदेश के लिए मध्यप्रदेश में भी बहुत सारे प्रोग्राम हुए थे तो अभी सिकल सेल एनिमी सिकल सेल मिशन का उधगाटन किया गया जिसके अंतरगत जो एनिमिया है थेली सीमिया है इन भी मारियों से जो पेड़िद व्यक्ति हैं उनका ट्रीटमेंट किया जाएगा तो सिकल सेल मिशन फिर मुख्रमंत्री राशन आपकी द्वारी उजना के तहट जिन ग्रामीड शेत्रों में उचित मूली की दुकान FPS का फुल फॉर्म होता है Fair Price Service तो यह जो है मतलब जहां पर ग्रामीड शेत्रों में उचित मूली की दुकाने नहीं है उन तक राशन पहुचाने का काम किसका है मुख्य मंत्री राशन आपके द्वार योजना फिर देवारणी योजना देवारणी योजना क्या है आयरवेदिक दवाओं के उत्पादन के लिए जो औशदिये पौधों की खेती करते हैं आदिवासी शेत्र के लोग उनके लिए बिविन्य प्रकार के अफसर प्रवाइड कराने का कार है देवारणी योजना का लाडली लक्ष्मी योजना मोस्ट आई एमपी ये क्वेशन आपको पेपर में छपा मिलेगा लाडली लक्ष्मी योजना के तहत जो पहले क्या होता था कि स्कूल तक इसका कवरेज दिया जाता था अब कॉलेज और योणिवर्सिटी में प्रवेश लेने के लिए कितने पैसे दिये जाएंगे छात्राओं को 20-25 अजार तक की राशी है आप मुझे कमेंट बॉक्स में एक्जेक्ट बताईए कि लाडली लक्षमी योजना के तहत क्या चेंजिस हुए है और कितनी राशी अब बर्तमान में दी जाएगी कॉलेज वर यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए फिर अंकुर योजना तो अंकुर योजना का जो जो रिलेशन है वो प्रक्षा रूपन से है प्रक्षा रूपन को प्रोथसान दिया जाएगा और इसके तहत यदि आप पौधा लगा के सेल्फी अपलोड करते हैं तो आपको प्राणवायू पॉर्षकार भी दिया जाएगा फिर मुक्हमंत्री COVID-19 कल्यान योजना इसके तहत COVID-19 के कारण जो अनाथ हुए बच्चे हैं और उनको 5000 रुपे प्रती माह की आर्थिक सहायता दी जाएगी फिर साल्ट ये इतना मातिपूर नहीं है फिर बेक्टू ये नहीं पढ़ना है इधर आ जाएए CBSC ने कुछ योजना शुरू किये जिसका नाम है वीर गाथा योजना वीर गाथा नाम से समझ में आ रहा है कि जो वीर हुए है लोग जो स्कूलों में वीरता विजेताओं के पुरुषकारों को जो जिन वीरों ने अपना बलिदान दिया है या फिर कुछ बहुत ही ऐसा कारी किया है जो सराहनी है तो उनको याद करने के लिए उनकी गाथाओं मतलब उनकी जो जो भी उनका योगदान है उसको क्या पढ़ाया जाएगा इसकूलों में वीर गाथा योजना के तहत फिर सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रा ले सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रा ले के वर्तमान में मंत्री कौन है या आपको कमेंट वोक्स में लिखकर बताना है फिर इसमें बहुत सारी योजना है लांज की है जिससे इसमाईल योजना तो इसमाईल योजना का जो संबंध है वो जो transgender समुधाय के लोग हैं या फिर भेकारियों को कानूनी और सामाजिक सुरक्षा प्रोवाइड कराने का काम smiley उजना के अंतरगत है अब देखिए जो लोग भीक माँग रहे हैं या फिर जो transgender है जिनके साथ अच्छा भ्युहार नहीं किया जा सकता उनको safety और social safety प्रोवाइड कराने का काम किया जाएगा जिससे उनके चहरे पर क्या आ जाएगी smiley आ जाएगी इस तरीके की कुछ अच्छी सी smiley आ जाएगी फिर है सामाजिक दूसरी है stress योजना तो ये अनुसूचत जाती अनुसूचत जाती मीस जो इसी के शात्रों को गुडवत्ता पूर्ण आवासी सिक्षा प्रोवाइड कराई जाएगी stress योजना के तहत फिर है seed seed scheme जो है वो गुमन्तू जन जाती अब एक प्रशनोटेगा कि गुमन्तू जन जाती क्या होती है जो गुम गुम के जीवन नर्वा करती है किसी एक जगा पे नहीं रहती है पहले किसी और स्थान पे फिर किसी और स्थान पे जैसे बंजारा और अन्य भी जन जाती है तो ये आर्थिक सशक्तिकरण के लिए उनको बीमा मकान और उनको financial help provide की जाएगी seed scheme के तहत यही confusion होता है जैसे paper में seed scheme दिया है अब आपने तो पढ़ा नहीं है तो आप सूचेंगे seed है means कुछ plantation वगेरा से related होगा लेकिन यह scheme के नाम पर हमको नहीं जाना है उसके काम को याद रखना है फिर sage है जो startup के लिए दिया जाएगा बुजरगों की देखवाल करने के लिए startup के माद्यम से बुजरगों की देखवाल है तो उत्पाद और सिवाएं प्रदान करेगी sage तो इसको कैसे आत करेंगे हम sage sage में क्या होता है कि हम बुलते ना sage कर रखना है तो जो बुजरग है उनकी चीजों को उनकी देखवाल करने के लिए हम sage sage कर रखेंगे फिर most important है sambhav scheme ये अभी काफी exam में पूची भी गई है MSME मंत्राला है जो सूक्ष्म लगू और मत्यम उद्योग मंत्राला है उसने launch की है sambhav scheme जिसके तहट क्या होगा कि योवाओं की भागी दरी को बढ़ाने के लिए sambhav नामक जागरुकता पहल शुरू की गई है फिर केंद्रीकरशी और किसान मंत्राला की scheme है किसान सार्थी जो किसान सार्थी scheme है तो केंद्रीकरशी मंत्य नरिन सिंग तो उमरजी द्वारा किसानों को फसल की जो जानकारी है वो सार्थी नामक एहप है उस पर मिल जाएगी फिर एलेक्ट्रोनिक और सूचना प्रद्योगी की मंत्राला ने एक पोर्टल जारी किया है जिसका नाम है समरद्धी कारिक्रम ये भारती स्टार्ट अप को बढ़ाने में हेल्प करेगा फिर अगर नीतियायोग कुछ भी स्कीम लौंच करता है कोई रैंकिंग जारी करता है तो ये काफी महत्यपूर हो जाता है उद्ध्यमिता कारिक्रम छात्र उद्ध्यमिता कारिक्रम 3.0 तो इसके तहए 3D तकनीक का उप्योग करके स्टार्ट अप तैयार करने के लिए फंडित दिया जाएगा ये तना मत्यपूर नहीं है वैसे चलिए नेक्स्ट है परियावरण मंत्राले ने शुड़ू किया है निधी 2.0 निधी 2.0 के इंतरगत क्या किया जाएगा कि जो अभी लोग सवाद्यक्षे है ओम बिडला जी उन्होंने परियतन दिवस बिश्व परियतन दिवस मनाते हैं 27 सितंबर को इसके अउसर पर परियावरण मंत्राले को आसानी मिज़ परियावरण मंत्राले द्वारा डिजिटल से बिदा अपलब दिखी जाएगी ये निधी 2.0 है ओके फिर CSIR CSIR का फुल फॉर्म क्या है ये मैंने CSIR का लेक्चर भी लिया है आपने नहीं देखा तो उसको अच्छे से देख लीजे और बताइए कि ये क्या है फुल फॉर्म CSIR का क्या है ओके फिर प्रत्वी और विग्यान मंत्राला की है समुद्रियान अभियान तो हमने वहाँ Deep Ocean Mission पड़ा था वैसे ही ये समुद्रियान अभियान भी है कि इसके तहट क्या किया जाएगा कि जो गहरे मतलब जो गहराई में resources हैं गहरे समुद्र में खनन और अन्वेशन के हेतू भारत के पहले मानव्यक्त महासागर मिशन की सुरुवात की गई है ओके मतस्या नाम इसका मतस्या 600 ऐसे question UPSC जरूर पूछता है UPSC के favorite topic होते हैं ओके तो फिर है तो ये हमारी scheme complete हुई ये scheme ऐसी है कि आपको लग रहा होगा ये topic इतना महत्यपूर नहीं है लेकिन क्या है कि आपको mains में बहुत help करेंगी और prelims में भी अब जो जैसा पहले paper आते थे वैसा change हो रहा है pattern तो अब आपको जो इसकी चर्चा में रही है current में रही है वो आपको काफी help करेंगे इसको एक दो बार सुनने पर ये याद हो जाएगा इतना tough नहीं है थोड़ा सा आप relate करके भी याद कर सकते हैं thank you so much अगर आपको मेरा efforts अच्छा लग रहा है तो please like, share and subscribe जैहन जैभरत